Hello everyone and welcome back to my channel. और ये देखिए आज मैं ना कुछ इन चूड़ियों का करने वाली हूँ। हम तो क्या लाख के कड़े पहनते हैं और मेरी शादी में मुझे काफ़ी सारे ये गिफ्ट्स में मिले थे कांच की चूड़ियाँ। तो तब से मतलब <laughs> तेरह साल से ये चूड़ियाँ मेरे पास रखी थी, तो मैंने सोचा कि चलो आज तो कुछ इनका बना ही डालते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास ऊन थी जो कि पहले से ही लाई हुई पड़ी थी घर पे ही। तो आज का जो ये सारा जितना भी काम होने वाला है ऑलमोस्ट सारा ही घर पे मेरे पास जो अवेलेबल चीज़ें हैं उन्हीं से मैं करने वाली हूँ। तो चलो जल्दी से दो दो चूड़ियाँ लेकर इस तरीके से ना इस पर पूरा ये ऊन जो है वो हम लपेट देंगे और पूरा इसको कवर कर देंगे। पता भी नहीं चलेगा कि मैंने ये चूड़ियों से बनाया है और इतना अच्छा हमारा ये क्राफ्ट बनके तैयार होने वाला है। दिवाली पे सजाने के लिए कोई भी फेस्टिवल या त्यौहार हो उस पे सजाने के लिए बहुत ही अच्छा ये डीआईवाई होने वाला है। तो चलिए फटाफट से आप देखिए इसको मैंने कैसे तैयार किया है। तो देखो लास्ट में मैंने इसमें गांठ लगा दी और ये जो एक्स्ट्रा ऊन है ना उसको हम बाद में काट देंगे और ये बिल्कुल रेडी हो गई। तो सारी चूड़ियों की और छोटी वाली चूड़ियाँ भी थी मेरे पास, उनका भी मैं इसी तरीके से बना लूँगी। तो आ, कुछ मैंने येलो बना ली, कुछ रेड बना ली और दो तरह के गोटे मेरे पास थे, एक गोल्डन में था, एक सिल्वर में था। तो यही मैं इन पे लपेटने वाली हूँ। तो जो बड़ी चूड़ियाँ हैं उन पे तो मैं चारों तरफ से वैसे ही लपेट दूँगी और जो छोटी वाली हैं उनमें हम ज़्यादा उसको कवर करेंगे। आ, मैं यहाँ पे बना रही हूँ दिवाली पे लगाने के लिए बांदरवाल, बहुत ही प्यारी सी हमारी बांदरवाल बनकर रेडी होगी। तो देखिए इस तरीके से हम अपना जो ये सारी जो बड़ी वाली चूड़ियाँ हैं इस पर मैं जो भी मुझे कलर एक्चुअली पसंद आ रहा है, जिस पे किसी पे गोल्डन किसी पे सिल्वर, इस तरीके से मैं इस पे लगाते जा रही हूँ। और बस जो छोटी वाली चूड़ियाँ हैं उनको हम इस तरीके से प्रिपेयर करेंगे। एक जो होता है ना पहिया, उसी टाइप से हम इसको बनाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमें सारी जो भी चूड़ियाँ हैं वो इस तरीके से कर लेनी है। छोटी वाली करूँगी मैं, ये बड़ी वाली नहीं, बड़ी वाली को हम सिंपल ही रखेंगे। और ये लीजिए इस तरीके से हम पूरा तैयार कर लेंगे सारी चूड़ियों को। अब देखिए सारी जो चूड़ियाँ हैं मेरी सब एकदम अच्छे से ड्राई भी हो गई हैं, इन पे अच्छे से फेविकोल से मैंने चिपका दिया था। और अब मैं क्या कर रही हूँ, ले रही हूँ, ये मेरे पास एक ब्लाउज़ पीस में से ही बचा हुआ कपड़ा पड़ा था तो वो मैं ले रही हूँ। और मैंने अपने जो डोर है उसका माप भी ले लिया था, वो 54 था, तो मैं 55 इंच इसको काट रही हूँ। और इसको एक्चुअली ये जो कपड़ा है वो 45 तक ही था, तो इसलिए मैं उसको ना जोड़ दूँगी दूसरे कपड़े से, मतलब इसी को आधा काट के और इसी का हम जोड़ देंगे। तो ये थोड़ा सा मैं चौड़ा ले रही हूँ, तो डबल करके मैंने इसको काट लिया और फिर दोनों जो हिस्से हैं उनको मैं जोड़कर एक लंबा पीस बना लूँगी, क्योंकि मुझे चाहिए 55 सेंटीमीटर जितना लंबा कपड़ा। और देखिए बीच में ना मेरी मशीन भी जो है वो मुझे धोखा देने पे तुली हुई थी, लेकिन कोई नहीं, धोखा दिया नहीं उसने, बस वो मुझे थोड़ा सा ऐसे डरा रही थी। फिर देखो मैंने ली एक foam sheet. Foam sheet actually ये जो साड़ियों में पैकिंग में आ जाती है ना, कई बार हमारे पास जब रेडीमेड हम साड़ी पैकिंग वाली लाते हैं तो उसमें से निकलती हैं ये। तो ये मैं क्या करती हूँ, हमेशा इकट्ठा करके रख लेती हूँ और खूब सारी हैं मेरे पास, तो सोचती हूँ कुछ ना कुछ तो क्राफ्ट मैं बना ही लूँगी। तो आज ये मेरे काम आ रही हैं और इसको मैं बीच में देकर इस तरीके से इसकी सिलाई कर दूँगी और बहुत ही अच्छा सा हमारा एक बेस जो है वो रेडी हो जाएगा Bandarwal का। तो चलिए फटाफट से इसको पूरा बना लेंगे हम और उसके बाद मैं इस पे लगाऊंगी लेस। जो वो लेस है मेरी वो भी मेरी तकरीबन सात आठ साल पुरानी है मेरे पास। तब मैंने एक लहंगा बनाया था, उसी में से बची थी। सेम लेस से मैंने जो मेरा मंदिर है उसका पर्दा भी बनाया था, तो वही लेस थोड़ी बची थी। तो देखो किनारे मैंने इस तरीके से मोड़ दिए और ये अब 54 सेंटीमीटर जितनी पट्टी जो है वो रेडी हो गई। अब ये लेस मैं यहाँ पे चिपका दूंगी, चिपका क्या इनफैक्ट टाँका ही मारूंगी और इसको तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए हमारा बेस जो है Bandarwal का बिल्कुल बनकर रेडी हो गया। तो मैं सेंटर इसका जो है वो देख लेती हूँ। उसके बाद यहाँ पे चूड़ियाँ जो हैं वो अरेंज कर दूँगी। तो कुछ इस तरीके से मैंने अरेंज करी हैं, बीच में रेड है और फिर येलो रेड येलो ऐसे कुछ करके मैंने इसको कर दिया। फिर मैंने इनको सबको नाप के इंच टेप से और बिल्कुल एकदम सेंटर पॉइंट में ले आई कि इतना इतना मुझे गैप छोड़ना है और वहाँ वहाँ पे इनको हम चिपकाएंगे। तो यहाँ पे देखो जो सेंटर वाला पीस है वो मैं रेडी कर लेती हूँ अभी। तो बीच में मैं एक पॉम-पॉम लगा रही हूँ और फिर एक और पॉम-पॉम और एक दिया मैं लेकर आई थी। ये थोड़ा सा सामान मुझे लाना पड़ा, दिया और जो घंटी आती हैं वो मैं लेकर आई थी। पॉम-पॉम भी मैं लेकर आई थी जो कि पचास रुपये का पैकेट था जिसमें सौ आते हैं और मेरे तेरह ही इसमें लगे थे। और फिर इसको भी मैं सील दूंगी यहाँ पे। सिलाई से ना काफ़ी अच्छा ये पक्का हो जाता है। ऐसे आप फेविकॉल से चिपकाओगे तो फेविकॉल से भी चिपक तो जाएगा, लेकिन वो फिर गिरने का डर रहता है। तो मैं सोच रही हूँ कि इसको टाँका ही मार दूँ। तो अच्छे से मैंने सिलाई करके और फिर इनको जोड़ दिया। और देखो मेरी जो घंटी है वो मैं इसमें लगा रही थी, फिर बाद में ना <laughs> उसका जो जिसमें वो लगी हुई थी वायर, तो वो पूरा ढीला हो गया और उसमें से घंटी निकल के गिर गई। लेकिन फिर जैसे तैसे मैंने उसको मैनेज किया और फिर बाद में वो सही हो गई। यस, हो गई। <laughs> तो देखो जो साइड वाले हैं ना उनको मैंने इस तरीके से रखा है, उसमें मैंने दिया नहीं लगाया, बस एक पॉम-पॉम बीच में लगाया और घंटी लगाई। वो थोड़ा सा मैंने छोटा किया है पीस। तो ये लीजिए मेरी Bandarwal बिल्कुल तैयार है। अब हम थोड़ा सा इसमें और डेकोर पीसेस लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं मिरर और पॉम-पॉम बीच में भी इस तरीके से लगा रही हूँ ताकि थोड़ा सा और अच्छा लुक आए। और फिर जो टांगने के लिए अब बांदरवाल है, वो टंगेगी भी, तो उसके लिए हम क्या करें। अब मैं, मेरे पास तो कुछ रिंग थी जो कि मैंने इसमें लगाई हैं, बट आप चाहो तो यहाँ पे ना जो गोटा मैंने लपेटा था ना, उस गोटे को भी इस तरीके से लूप बना के आप कर सकते हो। और देखो पॉम पॉम की भी मैंने यहाँ पे सिलाई कर दी है अच्छे से, तो कोई भी कच्चा वर्क नहीं रखा है, पूरा मैंने सिलाई की है ताकि अच्छे से ये बनी रहे और अच्छा एक रिज़ल्ट मुझे मिले। तो बस मेरी तो बांदरवाल रेडी है। I hope आपको पसंद आई हो। अगर आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि ऐसी ही अच्छी वीडियो आपको मिलते रहें। Bye bye.